दोस्तों, आपको पता है, मार्स और जुपिटर के बीच में एक प्लैनेट मौजूद है जिसे सीरीज कहा जाता है। यह प्लूटो की तरह एक ड्वार्फ प्लैनेट है और इसमें पानी और एटमॉस्फेयर हो सकता है। मार्स और जुपिटर के बीच में सीरीज सबसे बड़ी वस्तु है। इसे साल 1801 में खोजा गया था और कई वर्षों तक इसे एस्टेरॉयड कहा जाता रहा। सेरिस को साइंटिस्ट्स ने 2006 में ड्वार्फ प्लैनेट के रूप में रखा है। सेरेस सोलर प्लैनेट के स्थानों में से एक है जहां साइंटिस्ट्स जीवन की संभावित संकेतों की खोज करना चाहेंगे। सेरिस के पास कुछ ऐसा है जो दूसरे प्लैनेट में नहीं है, जैसे पानी। यहां अर्थ पर पानी जीवन के लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए वहां संभव हो सकता हो वहां जीवन मौजूद हो। अगर सीरीज के पास जीवित चीजें नहीं हैं तो हो सकता है पहले वहां लाइफ हो। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।